सब्सक्राइब करें CGPSC ADDA चैनल को for all government jobs related updates और साइड में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel CGPSC ADDA में। मेरा नाम अजीत कुमार दास है। तो दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बेहद ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम CSPDCL का जो दो पोस्ट निकला हुआ है, DATAENTRYOPERATOR और JUNIORENGINEER का, इससे रिलेटेड जो डिटेल्ड जो है नोटिफिकेशन जारी हुआ है, इसके बारे में जो है एक एक पॉइंट जो है हम काफी बारीकी से और साथ ही साथ आपको जो है काफी ईजी वे में जो है क्लियर करते हुए सारी चीजों को जो यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ये आपके लिए बेहद ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है।
दूसरा पीडीएफ है, इसे हम ओपन कर लेते हैं। ये संबंधित है JUNIORENGINEER से। तो देखिए JUNIORENGINEER की पद जो है विभिन्न कंपनियों में जारी की गई है CSEB के। देखिएगा Chhattisgarh state power distribution company limited CSPDCL, उसके बाद Chhattisgarh state power transmission company limited CSPTCL, इसके बाद देखिएगा Chhattisgarh state power generation company limited CSPGCL में जो है जारी किए गए हैं। सबसे पहला पॉइंट देखिए, ऑनलाइन फॉर्म फिलिंग करने का डेट कब से शुरू हो रहा है, ये है 29/9/2021 से, और लास्ट डेट जो है ऑनलाइन फॉर्म फिलिंग का ये है 28/10/2021 का। और देखिए यहाँ पे जो है पेमेंट का ऑप्शन ऑनलाइन ही है, तो देखिए ऑनलाइन जो है फीस सबमिट करके पेमेंट करने का जो लास्ट डेट है ये है 28/10/2021 का। इसके बाद देखिएगा दोस्तों ब्रांच वाइज जो है यहाँ पे कुल मिलाकर जो पोस्ट निकले हैं विभिन्न कंपनीज में CSEB के वो दिए गए हैं। तो सबसे पहले देखिएगा CSPDCL में देखिए इलेक्ट्रिकल से जो है विभिन्न वर्गों को जोड़ते हुए कुल मिलाकर पदों की संख्या 173 है। IT से देखिए 10 पोस्ट है, कंप्यूटर साइंस से 10 पोस्ट है। इसके बाद CSPGCL से देखिएगा इलेक्ट्रिकल से विभिन्न वर्गों को जोड़ कुल मिलाकर पदों की संख्या 28 है। IT से देखिएगा 3 पोस्ट है, कंप्यूटर साइंस से 2 पोस्ट है, मैकेनिकल से 27 पोस्ट है और इलेक्ट्रॉनिक्स से 2 पोस्ट है। इसके बाद CSPDCL से देखिएगा इलेक्ट्रिकल से कुल मिलाकर विभिन्न वर्गों को जोड़ते हुए पदों की संख्या 8 है, इलेक्ट्रॉनिक्स से देखिएगा यहाँ पे 4 है। CSPDCL, PGCL और PTCL से लास्ट में देखिए सिविल से देखिएगा विभिन्न वर्गों को जोड़ते हुए कुल मिलाकर पदों की संख्या 40 है। आगे देखिएगा कुछ इंपॉर्टेंट नोट दिए गए हैं कि देखिए पदों की संख्या जो है बढ़ घट सकती है, इससे रिलेटेड डिस्क्रिप्शन यानी कि मेन पावर्स जो है वो CSPHCL के पास है। दूसरा पॉइंट जो है CS, ये जो JUNIORENGINEER का पोस्ट निकले हैं इसके लिए वही छात्र अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे जो छत्तीसगढ़ के मूल निवासी यानी कि डोमिसाइल रखते हैं छत्तीसगढ़ का, उन्हें यहाँ पे परमिशन है यहाँ पे फॉर्म अप्लाई करने के लिए। तीसरा पॉइंट देखिएगा दोस्तों यहाँ पे JUNIORENGINEER का जो विभिन्न विभागों से पोस्ट निकला हुआ है, mechanical, electrical, electronics, computer science, देखिएगा अलग-अलग जो है विभाग से पोस्ट निकला हुआ है, अलग-अलग स्ट्रीम से पोस्ट निकला हुआ है। पर्टिकुलरली जो है किसी एक स्ट्रीम के लिए ही यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप मैकेनिकल के होकर आप जो कंप्यूटर साइंस के लिए अप्लाई करें, ऐसा नहीं है। यहाँ पे आप पर्टिकुलरली एक पर्टिकुलर ब्रांच से ही जो है यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं, यही चीज़ यहाँ पे मेंशन किया गया है। इसके बाद देखिएगा इसी में चौथा पॉइंट जो है ये दिया गया है कि देखिए क्योंकि यहाँ पे पर्टिकुलर एक ब्रांच से विभिन्न कंपनी में पोस्ट निकले हुए हैं, देखिए मैकेनिकल का जो है CSPDCL में भी निकले हैं, CSPDCL में भी पोस्ट निकले हुए हैं। तो देखिए फाइनली आप जब सेलेक्ट हो जाते हैं तो देखिएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान आपको जो है प्रेफरेंस डालना पड़ेगा कि आप कौन से कंपनी को पहला रखते हैं, दूसरा रखते हैं, तीसरा रखते हैं, तो ये प्रेफरेंस आपको वहाँ पर डालना पड़ेगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान।
आगे देखिएगा दोस्तों, जो तीसरा पॉइंट है मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है, वो दिया गया है। तो देखिए सबसे पहले इलेक्ट्रिकल के लिए तीन वर्षों का diploma in electrical electrical and electronics electrical and instrumentation engineering from recognise institute. आगे देखिएगा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए three years diploma in information technology from any government recognise institute. आगे देखिए कंप्यूटर साइंस के लिए three years diploma in computer science from any government recognise institute. Mechanical के लिए देखिएगा three years diploma in mechanical production engineering from any government recognise institute. Electronics के लिए देखिएगा three years diploma in electronics या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन या देखिएगा electronics and instrumentation from any government recognise institute. Civil के लिए देखिएगा three years diploma in civil engineering from any government recognise institute. देखिएगा all engineering diploma should be duly approved by A S C T या यूजीसी. ठीक है, यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसमें बहुत सारे छात्रों को डाउट है कि यहाँ सिर्फ डिप्लोमा वालों को मौका मिल रहा है, बाकी लोग को मौका नहीं मिल रहा है। तो देखिए दोस्तों, इसमें कंफ्यूजन है। देखिएगा यहाँ पे मेंशन है मिनिमम एसेंशियल क्वालिफिकेशन यानी कि न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता। तो इसका मतलब ये भी होता है कि देखिए न्यूनतम जो है आदमी के पास डिप्लोमा की डिग्री होनी चाहिए, मैक्सिमम जो है वो एम ई या एम टेक भी हो सकता है। देखिए इस केस में देखिए बी बी टेक या एम ई एम टेक वाले भी फॉर्म भर सकते हैं। हालांकि ये चीज़ यहाँ पे अभी क्लियर नहीं हो पा रहा है क्योंकि ये जो नोटिफिकेशन है इसमें ये चीज़ को क्लियरली मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन मिनिमम एसेंशियल क्वालिफिकेशन यही होता है। तो देखिए इसके लिए दो दिन का समय दीजिए, कंपनी से डायरेक्टली जो है क्लियर करके इस चीज़ को आपके सामने रखा जाएगा। तो एक दो दिन का समय दीजिएगा, इस चीज़ को क्लियर करके आपके सामने रख देंगे। तो तब तक के लिए आप निराश नहीं होइए, क्योंकि बहुत सारे छात्र काफ़ी निराश थे कि सिर्फ डिप्लोमा वालों को यहाँ पर मौका मिल रहा है, बाकी लोगों को नहीं मिल रहा है। तो इसके लिए दो तीन दिन का समय दीजिएगा। इसके अतिरिक्त देखिए डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स जो है उनके लिए भी यहाँ पे मौका ओपन है, यानी कि उनके लिए भी कंपटीशन ओपन रखा गया है। यहाँ पे देखिएगा उनके लिए अलग से कोई पोस्ट जो है रिजर्व नहीं रखा गया है, उनको सीधा सीधा जो है यहाँ कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठना पड़ेगा और निकालना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे उनके लिए एक चीज़ में छूट है, देखिए मैक्सिमम एज लिमिट में छूट रखा गया है और साथ ही साथ फीस में जो है उनको छूट मिल रही है। इसके बाद देखिए दोस्तों चौथा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये है देखिए यहाँ पे पे मैट्रिक्स से संबंधित यानी कि सैलरी स्केल से संबंधित, जो कि एस एट का पोस्ट है और सैलरी स्केल जो है पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये है। इसके अतिरिक्त देखिए दोस्तों जब आप सेलेक्ट होंगे तो उस दौरान आपको तीन वर्षों के प्रोबेशनरी पीरियड में रखा जाएगा। इसमें देखिएगा दोस्तों पहले साल जो है आपका जो सैलरी होगा उस सत्तर प्रतिशत आपको मिलने वाला है। द्वितीय वर्ष में जो आपका सैलरी है उसका अस्सी प्रतिशत मिलेगा। तीसरे वर्ष देखिए जो आपका सैलरी है उसका नब्बे प्रतिशत जो मिलने वाला है प्रोबेशनरी पीरियड के दौरान। इसके अतिरिक्त देखिए जो एक सरकारी कर्मचारी को विभिन्न भत्ते मिलते हैं वो आपको दे होंगे। इसके बाद देखिए दोस्तों जो एज लिमिट है वो एक एक दो हज़ार इक्कीस से जो है गणना की जाएगी आपकी। तो मिनिमम एज लिमिट देखिए उन्नीस वर्ष है, मैक्सिमम एज लिमिट जो है चालीस वर्ष रखा गया है। You R category male female candidates के लिए जो कि छत्तीसगढ़ के मूल निवासी है। पैंतालीस वर्ष रखा गया है ओबीसी और S C S T male female candidates के लिए जो कि छत्तीसगढ़ के मूल निवासी है। और देखिएगा एक्स सर्विसमैन जो है उनको यहाँ पे एज रिलैक्सेशन मिलेगा, हाँ as per government of Chhattisgarh जो है उनके गाइडलाइंस के अनुसार। आगे देखिए मैक्सिमम जो एज लिमिट यहाँ पे मिलने वाला है आपको वो है पैंतालीस वर्ष, और ये तभी मान्य होगा जब आप छत्तीसगढ़ के मूल निवासी हैं।
आठवां पॉइंट देखिएगा दोस्तों, जो ऑनलाइन एप्लीकेशन आप फिल करेंगे उसकी जो फीस है जो कि नॉन रिफंडेबल है बता दूं, वो देखिए कितना है, यूआर और ओबीसी के लिए एक हज़ार रुपये, जबकि और एससी और एसटी के लिए सात सौ रुपये रखा गया है। डिपार्टमेंटल जो कैंडिडेट्स हैं उनको जो है यहाँ पे फीस से जो है एक्सटेंड किया जा रहा है, यानी कि उनको फीस देने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। इसके बाद देखिएगा दोस्तों सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पे बताया गया है। तो सबसे पहले बता दूं आपका यहाँ कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है जो कि दो घंटे का होगा। इसमें कुल मिलाकर जो है प्रश्नों की संख्या सौ होंगी और मार्क्स भी जो है आपको सौ मिलेंगे। देखिए इसमें भी देखिए सौ अंकों का जो प्रश्न पत्र होगा वो भी दो पार्ट्स में होंगे। पार्ट वन जो होंगे अस्सी क्वेश्चन होंगे उसमें, जिसमें कि आपको टेक्निकल प्रश्न पूछे जाएंगे, और पार्ट टू जो है जो कि बीस प्रश्नों का है, इसमें जनरल अवेयरनेस और रीजनिंग वगैरह पूछे जाने वाले हैं। इसमें बता देता हूँ दोस्तों, देखिएगा आपको यहाँ पे प्रत्येक सही उत्तर पर एक अंक मिलने वाले हैं और यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग जो है एक चौथाई रखी गई है। आगे देखिए एक पॉइंट यहाँ पे मेंशन है, सीबीटी वन के आधार पर जो कुल मिलाकर पोस्ट है उसका देखिएगा तीन गुने छात्रों को जो है यहाँ पे आगे जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा रायपुर में। तो ये चीज़ को क्लियर किया गया है। तीन गुना छात्र यानी कि जितने भी पोस्ट हैं उनके तीन गुना छात्र जो हैं उनको आगे चल के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पे बुलाया जाएगा। आगे देखिएगा दोस्तों जो चौथा पॉइंट है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए मिनिमम जो क्वालिफाइंग मार्क्स है वो है यूआर और ओबीसी के लिए चालीस प्रतिशत यानी कि सौ का चालीस प्रतिशत, और एससी और एसटी के लिए सौ का जो है तीस प्रतिशत आपका यहाँ पे लाना अनिवार्य है। ये मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है। इसके अतिरिक्त बता दूं कि कट ऑफ जो है इससे डिसाइड नहीं होता, ये सिर्फ एक मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है जो आपको कंपलसरीली लाना ही है। इसी में देखिएगा दोस्तों जो छठवां पॉइंट मेंशन किया गया है कि जो आपका क्वेश्चन पेपर है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों जो है फॉर्मेट्स में होंगे। लेकिन देखिए बाई चांस कोई अगर डाउट रहता है प्रश्न पत्र में तो उसमें जो इंग्लिश वाला वर्जन है उसी से उस चीज़ को क्लियर किया जाएगा और उसी के आधार पर फाइनल जो है आपका उत्तर जो भी होगा उसे सही मान किया जाएगा। तो देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसी में सातवां पॉइंट देखिएगा दिया गया है कि ऑनलाइन जो है आपका सीबीटी का पेपर होने वाला है, ये कहाँ कहाँ कंडक्ट कराया जाएगा, रायपुर, बिलासपुर, भिलाई, दुर्ग और इसके अतिरिक्त सी एस पी एस जो भी जगह डिसाइड किए जाएंगे वहाँ पे होगा ये। इसके बाद देखिए दोस्तों तेरहवां पॉइंट जो है इसमें अदर टर्म्स एंड कंडीशन यानी कि अन्य जो है दिशा निर्देश है वो मेंशनड है पूरे भर्ती से संबंधित। तो इसमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसे मैं बताता हूँ। तो इसमें देखिएगा तो जो दसवां पॉइंट है बहुत इंपॉर्टेंट है, दिया गया है कि इन केस जो है छात्रों की संख्या बहुत ज़्यादा होती है तो उस केस में देखिएगा अलग अलग जो है शिफ्ट्स में आपके पेपर लिए जाएंगे अलग अलग दिन। और उस केस में देखिए कई बार होता है कि कोई पेपर काफ़ी आसान रहता है तो कोई पेपर काफ़ी टफ, तो उस केस में जो आपका मार्किंग होगा वो नॉर्मलाइजेशन मेथड के आधार पर किया जाएगा। तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। आगे देखिएगा कि देखिए जब भी आपका एग्जाम होगा दिन भी आपका फाइनल पूरा कंप्लीट हो जाएगा सीबीटी, उसके देखिएगा पाँच दिन के पश्चात जो है आपका यहाँ पे जो मॉडल आंसर है उसे जारी कर दिया जाएगा। इसके बाद देखिएगा दोस्तों तेरहवां पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है बॉन्ड अमाउंट से रिलेटेड, यानी कि यहाँ पे जो सुरक्षा निधि होती है यानी कि कॉशन मनी उससे रिलेटेड है। दोस्तों जो छात्र यहाँ पे सेलेक्ट होंगे उनको जो है 1.7 लैक्स जो है इतने रुपए का यहाँ पे बॉन्ड अमाउंट जो है जमा करना पड़ेगा। और ये कितने अवधि के लिए होगा, चार वर्षों के लिए होगा। जैसे ही आप देखिए यहाँ पे आपका जो ड्यूरेशन कंप्लीट कर लेते हैं, इसके बाद बाई चांस अगर आप कंपनी छोड़ भी देते हैं तो आपका ये पैसा जो है रिटर्न हो जाएगा। लेकिन इस ड्यूरेशन के दौरान अगर आप कंपनी छोड़ते हैं तो आपको ये पैसा जो है सीज कर लिया जाएगा, रख लिया जाएगा, आपको रिटर्न नहीं होगा।
इसके अतिरिक्त देखिए दोस्तों, अन्य जो दिशा निर्देश है, अब इस पीडीएफ से देख सकते हैं। पीडीएफ को जो है मैं अपने TELEGRAM ग्रुप में ऑलरेडी शेयर कर चुका हूँ। तो आप हमारे TELEGRAM ग्रुप से अगर अभी तक नहीं जुड़े हो तो डायरेक्टली जुड़ जाएगा हमारे TELEGRAM ग्रुप से। उसका लिंक जो है आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो उस लिंक को क्लिक करिएगा, हमारे TELEGRAM ग्रुप से जुड़ जाइए और उसको वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। लास्ट में दोस्तों मैं बता देता हूँ, क्योंकि बहुत सारे छात्र मुझे बार बार कमेंट बॉक्स में पूछ रहे थे कि सर एग्जाम डेट क्या हो सकता है। तो जैसे कि मैंने संडे लाइव के दौरान ही बताया था, देखिए कि इसका नोटिफिकेशन जरूर जारी होगा डिटेल्ड वाला, लेकिन एग्जाम डेट जो है इसमें डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा, क्योंकि देखिए अभी जो हालात चल रहे हैं कोविड वाले, उस अनुसार देखिए बहुत सारे विभाग जो भी पोस्ट निकाल रहे हैं वहाँ पे एग्जाम डेट मेंशन नहीं कर रहे हैं। परिस्थितियों को देखते हुए तो वो चीज़ यहाँ पे भी फॉलो हुआ है। तो उस अनुसार दोस्तों मैं सिर्फ यहाँ पे जो है अंदाजा एक डेट बोल सकता हूँ आपको, एग्जैक्ट नहीं मानना चाहिए आपको इसे। एक अंदाज़ा जो है, जो एक्सपीरियंस है हमारा, उस अनुसार मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि जो जैसे कि देख रहे हैं यहाँ पे एग्जाम फॉर्म फिलिंग का लास्ट डेट जो है वो अट्ठाईस दस दो हज़ार इक्कीस रखा गया है। उस अनुसार जो है यहाँ पे अगर डेढ़ से दो महीना भी दिया जाता है टाइम, तो भी मान के चलिए दिसंबर से लेकर जनवरी जो है ये आपका एक्सपेक्टेड एग्जाम डेट हो सकता है, और आप इसी के अनुसार जो अपनी तैयारी करते रहिए।
तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से इन दोनों अपडेट्स रिलेटेड सारी जानकारी जो है मैंने आपको काफी डिटेल में देने की कोशिश की और मैं उम्मीद करूंगा कि वीडियो को पसंद भी आया होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अधिक से अधिक साथ भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उनको भी हेल्प हो सके। Thank you so much.